गुड इवनिंग ओलो फ्यू यूर मोस्ट वेलकम ओन आवर यूट्यूब चैनल डॉक्टर अखिलेश शर्मा जहां हम लर्निंग के बारे में बहुत सारी चीज़ें डिसकस्शन कर चुके एक छोटा सा टॉपिक हमारा बच रहा है वो है करूप जूँशन का मतलब क sparked क्या मोटिवेशन क का ऐगा मैं पढ़ा हूं До दक कर साथ एक औरन दो थो मोतिवेशन के लाता है तो मोटिवेशन हैं आझ माचन का पास मोटिवेशन बेिशन होना चाहिए ईक को पार सके जैसे एक गुड नर्स टू इस्टेंड फास्ट प्लीज पैरेंट्स और टू प्लीज वन्स उग इगो और प्लीज साइन बड़े अफ यू गो और लाइक और लव मिस नॉर्मली क्या होता बिटा मोटिवेशन यदि आपने देखा हुआ कोई नर्सिंग स्टाफ अपनी अच्छी लाइफ जीरा है या एक ऐसा अच्छा कूर्स है तो आप भी उसकी तरह बनना चाहते हैं तो मोटिवेशन हमेशा जरूरी है लर्निंग के लिए दूसरा होता बिटा इंटेलिजेंस इंटेलिजेंस का लेवल जरूरी है क्योंकि यदि बिना IQ के आप सीख नहीं सकते यदि आपके पास इंटेलिजेंस लेवल है तो आप लर्निंग जल्दी कर पाएंगे दूसरा होता बिटा फिजिक ओफ लर्निंग लर्नर का फिजिक होना फिजिकल हेल्थ होना जरूरी है यदि बोडी के अंदर पैन हो रहा है यदि वो उसकी बोडी डिसकंफर्ट है तो वो नहीं सीख फाएगा तो नॉर्मली फिजिकल हेल्थ होना बहुत जरूरी है फिजिक होना बहुत जरूरी है और इसको दूसरे वाड़ों में क्या कह सकते हैं फिजिकल हेल्थ होना जरूरी है एक परसन की और दूसरा एक परसन की मेंटल हेल्थ होना बहुत जरूरी है क्योंकि मेंटल हेल्थ के इत्रू वो लर्निंग कर सकता है इस सम्वन इस पूर इन मेंटल हेल्थ then person can't learn anything next good working conditions learn करने के लिए हमेशा working conditions अच्छी होनी चाहिए good working conditions आप classroom के अंदर बैठे हुए यदि इस classroom के अंदर यदि आपके लिए comfortable environment नहीं हो तो आप नहीं बैठेंगे ना problem आजाई शीख नहीं पाऊगे और यदि यही favorable environment आपके पास है आप रिलेक्स से आप पढ़ रहे हैं बैठ रहे हैं तो यह आपके learning को stimulate करेगा learning is helped by associated things learning learning is helped by associated associated means एक person की family एक person का environment एक person की family एक person का environment उसके दोस्त उसकी box हर चीज उसको affect करती associated एक परसन जो उसकी related जो चीज है वो सब learning को affect करती है यदि आप सीखना चाहरे है आप बैठे हो class में लेकिन एक दोस्त बुरा रहे है यार कुछ नहीं है चल अपन तो चलते हैं बहार घूमते हैं यह क्या हुआ associated things ने आपको सीखने नहीं दिया न तो associated things आपको cooperative करती है कि नहीं करती है यह आपकी learning को affect करती है length of the working period आपके working period कितना lengthy है length of working period यदि आपका working period lengthy नहीं है आप easy way में है तो आपको learning आराम से हो जाएगे यदि आप लंबे दिन भर राज भर आप लगे रहेंगे तो फिर आप कम सीख़ाइगे तो length of the working period किसी चीज़ पर आप ज़्यादा काम कर रहें तो आप उससे जल्दी सीखोगे atmosphere वहाँ का अच्छा है environment अच्छा है तो आप जल्दी सीखोगे क्योंकि दुनिया में कोई भी person सीख के नहीं आया हुआ सब लोग यही बैठके सीखते तो length of working period will affect your learning learning और next आगया maturation maturation बहुत जरूरी है maturity learning करने के लिए maturation बहुत जरूरी है जब अब मैं एक बात बताओं आपको इंसान को जब तक समझ में आता कि पढ़ाई का जब तक रोले जब तक उसका बचपन है और जब maturity आती जब उसका time चला जाता है मैं कहता हूँ ना एक इंसान को ये पता लगने में और ये समझने में जिंदगी का बहुत लमहा निकल जाता है और बाद में हर एक आपके parents भी ये कहते होंगे बिटा हम नहीं पढ़े तो देख ले तू तो पढ़ ले कम से कम जिनके पिता जी माता जी पढ़े नहीं है हर एक मावाफ ये कहीं बिटा तू तो पढ़ ले कम से कम तो maturation, maturity आपको stimulate करती है और जब ये maturity आ जाती है तो आपको learning बहुत जल्दी सीखने में helpful होता है तो दोस्तों ये question exam में बहुत बात पूछा गया है इस करण मैंने इसकी short अलग से video बनाई थी कि factors affecting learning कौन कौन से motivation, intelligence, physical of learning या physical health, mental health, good working conditions, learning is helped by associated things, length of working period and maturation ये आठो टोपिक आपको याद करना है जो आपके factors affect करते हैं learning को बाकी की और हमारी वीडियोज देखने के लिए हमारा यूट्यूब चैनल डॉक्ट्र अखलेशन में सब्सक्राइब करो शेयर करो थैंक्यू बबबाई